नमस्कार, Hindi sahitya warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। दोस्तों, अगर आप भी H P L T commission 2021 की तैयारियां कर रहे हैं तो ये वाला लेक्चर आपके लिए बहुत ही ज़्यादा उपयोगी होने वाला है, क्योंकि इस वाले लेक्चर में मैं आपके सामने 30 ऐसे महत्वपूर्ण जो आपके paribhashik shabd हैं उनको डिस्कस करने जा रहा हूं, जो आपकी परीक्षा के लिए बहुत ही ज़्यादा उपयोगी साबित हो सकते हैं। तो अगर आप चाहते हैं कि आप सही तरीके से और बेहतर तरीके से इन प्रश्नों को अटेम्प्ट करें तो प्लीज़ इस वीडियो को पूरा देखिए और लास्ट तक देखने के बाद आपको ज़रूर कुछ ना कुछ चीज़ें नई सीखने को मिलेगी। तो चलिए बिना देर किए शुरुआत करते हैं आज के इस लेक्चर की। एंड सबसे पहले हम जानते हैं कि आपका जो प्रशासनिक या जो आपके जो पारिभाषिक ये शब्द हैं ये क्या रहते हैं। हम सब लोग जानते हैं देखिए कि हमारा जो हिंदी का जो एक शब्द भंडार है वो बहुत ही ज़्यादा विशाल है और इसलिए हम कहते हैं कि ये जो भाषा है बहुत ही समृद्ध भाषा रही है हिंदी। और प्रयोग के क्षेत्र की दृष्टि से इसमें बहुत कुछ शब्द जैसे बहुत ज़्यादा प्रचलन में है और कुछ जो है कम प्रयुक्त होते हैं। तो कुछ ऐसे शब्द हैं जिनका प्रयोग प्रचलन में कम होता है, लेकिन आ, कहीं ना कहीं अब उनका चलन एक तरीके से बंद भी हो गया है। लेकिन अगर हम प्रयोग के क्षेत्र के आधार पर हिंदी में कुछ paribhashik shabdों की बात करें तो जैसे कुछ एक हमारे विशेष क्षेत्र रहे हैं, जैसे आपका उद्योग हो गया, प्रशासन हो गया, आपका ये न्यायालय से संबंधित शब्द हो गए या आपके सेना से संबंधित, मतलब हर तरीके से आप देखेंगे कि जैसे आपकी जो ये दूसरी चीज़ें प्रशासनिक सेवाएं या अलग-अलग जैसे वाणिज्य हो गया, इन सब के या साइंस के तो उतने कम रहते हैं paribhashik shabdों में, लेकिन फिर भी हर एक क्षेत्र के शब्दों के बारे में आपको थोड़ी-थोड़ी सी जानकारी होना बहुत ज़रूरी है। तो आज हम ऐसे ही महत्वपूर्ण जो आपके paribhashik shabd हैं जो इन क्षेत्रों में रहते हैं इनके बारे में डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए देखते हैं। सबसे पहले यहाँ पर लगभग 30 जो आपके ऐसे paribhashik shabd रखे गए हैं इसमें जिनको आपको देखना है। सबसे पहले यहाँ पर देखिए क्या लिखा गया है, सेस, सी ई डबल एस। तो आप देखेंगे कि ऐसे वाले जो paribhashik shabd हैं ये आपको बहुत ही ज़्यादा अंतर पैदा करते हैं आपकी परीक्षा में। तो आप इनको बिल्कुल ध्यान से देखिए, आप इनको खुद भी पढ़ सकते हैं। हो सकता है मेरा उच्चारण इतना सही ना हो जितना आप लोग इसको समझते हैं, तो आपको ऐसे प्रश्न रखे जाते हैं, इसलिए आप इनको स्क्रीन से देख सकते हैं। सबसे पहले है सी ई डबल एस, सेस मतलब अतिरिक्त कर, पहला ये था। दूसरे नंबर पर है देखिए वारंट, वारंट मतलब अधिपत्र। तो हम सब लोग निजी जिंदगी में ऐसे शब्दों का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन हम अंग्रेजी में ही करते हैं, वास्तव में हमें उसका हिंदी मीनिंग मालूम नहीं होता है। तो ऐसे शब्दों को भी आपकी परीक्षा में पूछा जाता है। तो यहाँ पर जो वारंट है देखिए इसका होगा अधिपत्र, विकल्प नंबर सॉरी जो दूसरे नंबर पर है देखिए यहाँ पर इसका क्या होगा, वारंट का अधिपत्र। तीसरे नंबर पर है देखिए कंस्क्रिप्शन, कंस्क्रिप्शन मीन्स अनिवार्य भर्ती, अनिवार्य भर्ती। तो इस चीज़ को भी आपने ध्यान रखना है, हो सकता है ये वाला शब्द भी आपके लिए परीक्षा में पूछा जाए, कंस्क्रिप्शन मीन्स अनिवार्य भर्ती। ग्रांट, तो ग्रांट तो हम बहुत सारे लोग अपनी निजी ज़िंदगी में कहते हैं, लेकिन कई बार हम एकदम से अचानक से इसका आंसर जो है सही तरीके से नहीं कर पाते कि ग्रांट का हिंदी मीनिंग क्या होने वाला है या होता है। तो यहाँ पर जो सही इसका शुद्ध मीनिंग है देखिए वो है अनुदान। अगर आपको लगता है दोस्तों कि ये वाला जो मुझसे कुछ गलत हो रहा है या कहीं से मैं आपको कुछ गलत चीज़ें बता रहा हूँ तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं, या फिर अगर आपके पास कोई और चीज़ें हैं जहाँ से आप Paribhashik shabd समझ सकते हैं तो उनको भी आप देखिए। हालांकि इससे पहले हमने एक और वीडियो इसके रिगार्डिंग बना दी थी, मैं डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक आपको दे दूंगा, वहाँ से भी आप देख सकते हैं कि कहाँ से आप जो है पारिभाषिक शब्दों को और बेहतर तरीके से समझ सकते हैं। नेक्स्ट आता है यहाँ पर देखिए मेंटेनेंस। मेंटेनेंस ये परीक्षा में पहले पूछा भी गया है शायद एक दो बार, तो इसका अर्थ होता है आपका अनुपालन। देखिए लास्ट जो यहाँ पर पांचवें नंबर पर है मेंटेनेंस। मेंटेनेंस हम सब लोग बोलते हैं निजी ज़िंदगी में, लेकिन क्या हमने कभी इसको हिंदी मीनिंग समझने की कोशिश की? तो इसका जो हिंदी मीनिंग है देखिए ये है अनुपालन। ये थे पहले के पांच, अगले पांच और देखते हैं। चलिए यहाँ पर देखिए आगे रखा गया है अप्रूवल, जो सिक्स नंबर पर है देखिए अप्रूवल। हम ये चीज़ भी हम कहते हैं बार बार कि उसको अप्रूवल मिल गया, अप्रूवल मिल गया, ऐसे हम बोलते रहते हैं। लेकिन इसका जो सही हिंदी मीनिंग है देखिए वो क्या है, वो है अनुमति या फिर अनुमोदन। दो हैं इसके, अनुमति या फिर अनुमोदन। इसको हम एंडोर्समेंट भी कहते हैं, E N D O R S M E N T. ये वाला भी पहले आपको पूछा गया है। और एंडोर्समेंट का मतलब एक और भी होता है, वह पृष्ठलेख। ये चीज़ भी आपने ध्यान रखनी है। अगर अनुमति या अनुमोदन एंडोर्समेंट में दिया गया है, नहीं दिया गया है, या फिर पृष्ठलेख दिया है, तो आप पृष्ठलेख भी इसका अर्थ कर सकते हैं। ये भी इसका एक मीनिंग है। अप्रूवल, अनुमोदन या फिर अनुमति, एंडोर्समेंट भी आपका अनुमति, अनुमोदन होगा। साथ ही साथ एंडोर्समेंट का मीनिंग हो जाएगा पृष्ठ लेख। ये चीज़ भी आपने ध्यान में रखनी है। उसके बाद है देखिए लिक्विडेशन। ये भी हम बोलते हैं कि उसका दिवाला, लेकिन इसका जो अंग्रेजी मीनिंग है लिक्विडेशन या अपाकरण इसको कहते हैं। मान लीजिए आपको दिवाला नहीं दिया गया है तो आपको अपाकरण होगा, तो आपको ये चीज़ भी ध्यान रखना है कि लिक्विडेशन का मतलब होता है अपाकरण। ठीक है, ये चीज़ भी आप याद रखिए, हो सकता है आपको इनसे भी प्रश्न बन जाए। नेक्स्ट आता है कंप्लेनेंट, तो इसका मतलब हुआ आपका अभियोक्ता या फिर अभियोगी, अभियोक्ता सॉरी अभियोक्ता या फिर अभियोगी, है ना। ये चीज़ भी ध्यान रखनी है। ये प्रश्न भी बनते हैं जो आपके ये कोर्ट और न्यायालय से रिलेटेड चीज़ें रहती हैं। यहाँ से भी आपको कुछ एक शब्दों को पढ़ के जरूर जाना है, है ना। जैसे पब्लिक प्रोसिक्यूटर, इसको पूछा जाता है कि ये क्या होता है, आप सब लोग जानते हैं, उसको भी आप बता सकते हैं। एस्टिमेट आगणन, एस्टिमेट आगणन, E S T I M A T, estimate आगणन, आगणन, इसको भी ध्यान रखिए। ऑर्डर शीट आज्ञा फलक, ये ध्यान रखना है आपने। ऑर्डर शीट का मतलब होता है आज्ञा फलक, ये वाला, है ना। तो ये थे पहले के दस, अगले जो पांच हैं उनको देख लेते हैं।
यहाँ पर देखिए डेफर्ड पे, आस्थगित वेतन, इसको भी पूछा गया है प्रारंभ में कभी ना कभी, है ना, तो इसको भी आप लोग देख लीजिए। डेफर्ड पे का मतलब हुआ आस्थगित वेतन। उसके बाद है एबोलिशन, इसका मतलब हुआ उन्मूलन, ये भी ध्यान रखना है, है ना, इंपॉर्टेंट है। देखिए एक्शन, एक्शन का मतलब कई बार कार्यवाही होता है, कई जगह कार्यवाही, तो दोनों अगर आपको शब्द दिखते हैं तो दोनों ही बिल्कुल सही होंगे। और ये बहुत बार पूछा गया है, देखना पहले भी, है ना, ना सिर्फ एलटी कमीशन में बल्कि कहीं और भी अगर आपको पारिभाषिक शब्दों के बारे में पूछा जाता है तो एक्शन शब्द को रखा ही रखा जाता है, ये चीज़ ध्यान रखनी है आपने। साथ ही साथ यहाँ पर दूसरा जो इससे सिमिलर जैसा शब्द है देखिए, ये है आपका एक्टिंग। एक्टिंग का मतलब हुआ कार्यकारी, है ना, या कार्यवाहक भी इसको आप कह सकते हैं, तो ये चीज़ भी आपने ध्यान रखनी है, इंपॉर्टेंट है आपका ये वाला शब्द भी। ब्यूरो, तो ये ब्यूरो भी इंपॉर्टेंट शब्द है देखना। ब्यूरो की स्पेलिंग्स कई बार आपको करेक्ट करने के लिए पूछी जा सकती है, है ना, कई बार आपको इसका हिंदी मीनिंग पूछा जा सकता है, तो ये चीज़ भी आप ध्यान रखिए। Bureau B U R E A U, ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है, बहुत ही ज़बरदस्त शब्द है ये, कई बार स्पेलिंग मिस्टेक्स के लिए पूछा जाता है एंड कई बार इसको आपको सीधे इसका जो मीनिंग है वो आपसे पूछा जाता है। तो एलटी कमीशन में आप देखेंगे कि अंग्रेजी के कुछ एक शब्द भी हैं जिनका आपको हिंदी मीनिंग भी देना है और साथ ही साथ आपको स्पेल चेकर के लिए भी आपको कहा जा सकता है एंड इस तरीके से आपको रखा जा सकता है इसको, इस प्रश्न को। तो ये है कार्यपीठ। नेक्स्ट आता है देखिए पैनल, दंड विषयक, P E N A L, panel, दंड विषयक, ठीक है। पैनल कोड भी आता है एक देखना, उसको भी देखना है आपने कि वो क्या है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। अगले जो है देखिए डेजिग्नेशन। डेजिग्नेशन हम सब लोग जानते हैं, डेजिग्नेशन आपका पदनाम या फिर इसको कहते हैं आप ओहदा, ओहदा भी आप इसके लिए कहेंगे, ठीक है। ये भी डेजिग्नेशन का ही एक मीनिंग है, इसको भी आपने ध्यान रखना है। पदनाम हो गया या फिर डेजिग्नेशन। बहुत सारे लोग डेजिग्नेशन बोलते रहते हैं कि आप डेजिग्नेशन बताइए कि क्या है, तो ओहदा क्या है, पद क्या है, या फिर आपकी उपलब्धि, है ना, तो ये चीज़ भी आप कह सकते हैं। ड्राफ्ट, ड्राफ्ट का मतलब होता है मसविदा। जैसे सही मीनिंग अगर इसका देखा जाए, मसविदा या पांडुलेख दोनों ही चीज़ हैं कि ड्राफ्ट तैयार कीजिए इसको, है ना। ये भी इंपॉर्टेंट शब्द है देखना, ये भी हम निजी ज़िंदगी में बोलते रहते हैं। इसका जो सही मीनिंग है वो है पांडुलेख या फिर मसविदा, ध्यान रखिए इस चीज़ को भी। फिर आता है डेलीगेशन। डेलीगेशन, कितने लोगों का डेलीगेशन जा रहा है, तो उसका मतलब है प्रत्यायुक्ति, प्रत्यायुक्ति, डेलीगेशन, ठीक है। नेक्स्ट है देखिए लेजर। लेजर मीन्स बही खाता। यहाँ पर बहुत सारे शब्द हैं देखना, एक लेजर है, एक चेक बुक है, है ना, एक कैश बुक है। तो कैश बुक को क्या कहते हैं ये भी आप मुझे बता सकते हैं कमेंट सेक्शन में जाके, आपके लिए ये वाला प्रश्न भी इंपॉर्टेंट हो सकता है। कैश बुक, चेक बुक। देखिए लेजर हुआ आपका बही खाता, चेक बुक रोकड़ बही, एंड आपका कैश बुक क्या हुआ, ये आप कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। इंपॉर्टेंट है, ऐसे शब्द भी आपको पूछे जाते हैं। यहाँ पर नेक्स्ट देखिए सील। सील का मतलब हुआ मुहर, मुहर इंपॉर्टेंट, S E A L, seal, मुहर, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। इसके बाद अगला जो है देखिए 21 से 25 तक के देख लेते हैं। यहाँ पर है ऑडिट, बहुत बार पूछा गया है ऑडिट, इसको भी ध्यान रखिए, A U D I T, audit मतलब लेखा परीक्षा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, लेखा परीक्षा। कॉरिजेंडम वेरी इंपॉर्टेंट, ये भी आपके प्रशासन में इस्तेमाल किया जाता है ये शब्द बहुत बार, इसको भी ध्यान रखिए। कॉरिजेंडम मतलब शुद्धि पत्र।
और एक प्रश्न आपके लिए और मैं छोड़ता हूँ, आपने देखा होगा आपके जो भी आप फॉर्म वगैरह भरते हैं उसमें लिखा होता है अनेक्सचर, ये एन ई एक्स डब्ल्यू कुछ इस तरीके की स्पेलिंग है, उसको देख लेना, अभी मुझे ध्यान नहीं आ रहा है उसका, लेकिन आप उसको भी देखिए, उसका मीनिंग भी आपसे पूछा जाता है, ठीक है। तो ये भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर है देखिए कॉरिजेंडम, इसका मतलब था शुद्धि पत्र। उसके बाद है statutory, S T A T U R Y, आप मूवीज़ वगैरह देखते हैं वहाँ पर आपको ये दिख जाएगा। इसका तो मीनिंग बिल्कुल सिंपल सा है, लेकिन कई बार हम जल्दी जल्दी इसको गलत कर जाते हैं। संवैधानिक नहीं करना, ये सिर्फ और सिर्फ वैधानिक होगा, ये चीज़ आपने ध्यान रखनी है, है ना। वैधानिक चेतावनी, आप स्टेचुरी वार्निंग ऐसे आता है कुछ, है ना, प्रारंभ में मूवी के पहले, तो उसको भी आपने देखना है, स्टेचुरी, ठीक है, ये वैधानिक। उसके बाद आता है सैंक्शन। सैंक्शन मीन्स मंजूरी, या फिर इसको स्वीकृति कहते हैं, या फिर आप इसको अप्रूवल भी आप इसको कह सकते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ ध्यान रखनी है, सैंक्शन मंजूरी या फिर स्वीकृति। बहुत ही इंपॉर्टेंट शब्द हैं ये सारे जो यहाँ पर रखे गए हैं, देखिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। यहाँ पर और शब्द है देखिए अटॉर्नी जनरल, तो ये रहा आपका महान्यायवादी। ये वाला जो शब्द है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको आपने ज़रूर याद रखना है। जो आपका अटॉर्नी जनरल हो गया, या फिर एक और आता है आपका महान्यायवादी, एक आता है आपका ये जो आपका महाधिवक्ता होता है, ठीक है, महाधिवक्ता मतलब एडवोकेट जनरल, ठीक है। एक आता है महालेखा परीक्षक, तो ये हुआ एडिटर जनरल, इसको भी आपने ध्यान रखना है, हो सकता है ये शब्द भी आपको पूछे जाएं। महाधिवक्ता, महालेखाकार, है ना, अकाउंटेंट जनरल, वो भी आपको ध्यान में रखना है। ये वाले प्रश्न बनते हैं ज़रूर। महान्यायवादी हो गया, महालेखाकार हो गया, महाधिवक्ता हो गया, महान्यायवादी मतलब जो महाप्रशासक हो गया जिसको हम एडमिनिस्ट्रेटर जनरल कहते हैं, है ना, महालेखा परीक्षक हो गया, तो इनको भी आपको ध्यान में रखना है। इंपॉर्टेंट प्रश्न है, यहाँ से इधर कई बार हम ऊपर नीचे इनको कर देते हैं, तो ये चीज़ आपने सही तरीके से करनी है। 26 से 30 तक के देख लेते हैं। इसमें देखिए क्या है, इसमें है एफिलिएशन। एफिलिएशन मतलब संबद्धता, एफिलिएट जो हम बोलते हैं कि एफिलिएटेड है या नहीं है, तो मतलब संबद्धता, एफिलिएशन, इसको भी हम निजी ज़िंदगी में इस्तेमाल करते हैं। देखिए इस शब्द को संबद्धता ध्यान रखना है। प्रेजाइडिंग ऑफिसर, ये भी बहुत सारे लोग इस्तेमाल करते हैं, मतलब जब हम हिंदी के साथ साथ देखते हैं आज बहुत सारे शब्द ऐसे होंगे हैं, हम अपनी हिंदी को इस तरीके से बना रहे हैं कि उसमें हमने अंग्रेज़ी के शब्द जोड़ दिए हैं, तो इन शब्दों का निजी ज़िंदगी में आना एक स्वाभाविक, मतलब हमें लगता है कि ये एक, एक सहज, मतलब ऐसे ही है, है ना, नेचुरल है कि ये ऐसी ही रहेगी हमारी हिंदी, तो ऐसे शब्द आते रहते हैं। प्रेजाइडिंग ऑफिसर, इसका हिंदी मीनिंग अगर पूछा जाए तो वो है पीठाधीश, सही मतलब क्या है इसका, पीठाधीश। रेजोल्यूशन, रेजोल्यूशन का मतलब होता है संकल्प, तो ये चीज़ भी ध्यान रखनी है। मेमोरेंडम, मेमोरेंडम का मतलब स्मृति पत्र, हमने आज मेमोरेंडम सौंपा। लेकिन अगर आप जल्दीबाजी में किसी से पूछ लें कि मेमोरेंडम का हिंदी मीनिंग क्या है तो वो एकदम से व्यक्ति जो है सोचने पर मजबूर हो जाता है। तो ऐसे शब्दों को आपने ध्यान में रखना है। इसके अलावा यहाँ पर है हैंडीक्राफ्ट। हैंडीक्राफ्ट आप सब लोग जानते हैं, दस्तकारी। दस्तकारी का मतलब होता है आपके हाथ से बनाई हुई या मानव निर्मित कोई भी ऐसी चीज़ है उसको हम दस्तकारी कहते हैं। तो ये भी आपको अनेक शब्दों में एक शब्दों के लिए पूछा जा सकता है। इस शब्द को भी आपने सही तरीके से समझ के करना है। आई होप आपने इन तीस शब्दों से कुछ ना कुछ ज़रूर सीखा होगा। अगर आपको हमारा ये वाला प्रयास अच्छा लगा तो प्लीज़ इस वीडियो को अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए एंड वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, नहीं तो फिर हम यूं ही मिलेंगे ऐसे ही स्क्रॉल करते हुए आपको तुक्के से। तो फिलहाल आज के लिए इतना ही, जल्द मुलाकात होगी एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए शुक्रिया। जय हिंद, जय भारत।